हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग वापस बात करने वाले Stock Market से रिलेटेड बहुत ही ज़बरदस्त एक बहुत बड़ी news, BREAKING NEWS आप लोग इसको कह सकते हो, बहुत ही शानदार news है। सो डेफिनेटली अगर वो share अगर आपके पोर्टफोलियो में रहेगा, अगर आप मेरे चैनल से जुड़े रहेंगे तो ऑब्वियसली आप सभी लोगों को पता है वो share तो मेरे पोर्टफोलियो में भी है एंड आपके भी पोर्टफोलियो में प्रोबेबली वो हो सकता है। सो उससे जुड़ी हुई और एक news अभी हम लोग को देखने को मिल चुकी है। तो चलिए news क्या है, एंड जैसे मैंने कहा कि सिर्फ एक दो news नहीं, यहाँ पे हम लोग कुल बात करने वाले टोटल चार इंपॉर्टेंट पॉइंट से रिलेटेड, उस Stock से रिलेटेड। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा, जैसे कि आप सभी लोगों को पता है मेरा दूसरा चैनल है Stock Market का क्लासेस करके, वहाँ पे सुबह ज़बरदस्त एक वीडियो अपलोड हो चुका है कि कोई भी share अगर आपको खरीदना है तो क्या-क्या चीज़ें देखनी चाहिए। तो मैंने आप लोगों को बताया कि सात चीज़ें आप लोगों ने ज़रूर चेक करनी चाहिए एंड मैंने ये भी इसमें एडिशनली बता दिया कि सिक्स एंड सेवन पॉइंट जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यूजुअली बहुत सारे लोग निगलेक्ट कर देते हैं। सो ज़रूर इस वीडियो को देख लेना, ऊपर आई बटन पे क्लिक करके ये वाला वीडियो आपको मिल जाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ज़रूर देख लेना। चाहे तो उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब करके रख सकते हो। अब तक पंद्रह बीस हज़ार लोगों ने देख लिया, ढाई हज़ार लोगों को वो पसंद भी आ चुका है, तो ज़रूर आप चाहो तो उस वीडियो को देख सकते हो। सो दोस्तों आप देख सकते हो हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे जो मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे आप सभी लोगों को ऑलरेडी पता चल भी चुका होगा मैं किसकी बात कर रहा हूँ। तो यस दोस्तों, reliance industry से रिलेटेड और ज़बरदस्त हम लोगों को यहाँ पे बड़ी-बड़ी news देखने को मिल रही है। एंड जैसे मैंने कहा नॉर्मल तो बड़ी दो news है, उसी के साथ साथ और एक्स्ट्रा दो बातें भी मैं आपके सामने यहाँ पे शेयर करना चाहूँगा, जिसकी अगर हम लोग बात करें टोटल कुल मिला के चार पॉइंट्स के ऊपर अभी हम लोगों ने reliance industry के ऊपर फोकस रखना है। अगर हम लोग बात करें तो Stock ऑलरेडी अपने ऑल टाइम हाई के ही करीब चल रहा है। इनफैक्ट आप सभी लोगों को पता है फिफ्थ जून पे ही कंपनी ने अपना फ्रेश यहाँ पे फिफ्टी टू हाई यहाँ पे नया अचीव किया। In fact all time high भी आप लोग कह सकते हैं यहाँ पे जो कंपनी ने शुरुआत में अचीव कर लिया था, बट बाद में थोड़ा सा हम लोग को गिरावट देखने को मिला है। बट news बहुत ही ज़बरदस्त है, उसके बदौलत हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि share आगे जाके, आगे मतलब बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है आगे मतलब मैं कल के दिन की बात कर रहा हूँ, परसों की, ऐसी नहीं, हम लोग बात करते बहुत ही लॉन्ग टर्म की, बहुत ही लॉन्ग टर्म मतलब सालों की हम लोग बात करते तो ये कंपनी बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे सकती है। सो कुछ पैरामीटर्स है वो मैं ज़रूर बताऊंगा जो कि थर्ड एंड फोर्थ पॉइंट में। पहले हम लोग यहाँ पे news को कवर कर लेते हैं। सो सबसे पहली news अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो उसके ऊपर आ जाते हैं। सो, सबसे पहली news मैंने आपके सामने ओपन कर दी जो कि है reliance industry ने खुद ही ये पीडीएफ है जो कि बीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पे आप लोगों को मिल जाएगा। यहाँ पे आप सभी लोगों को पता है अभी कोई ऐसे शॉकिंग वाली बात नहीं है। पहले तो ऐसा सिलसिला हो जाता था कि कोई तो कंपनी यहाँ पे किसी कंपनी में निवेश कर रही है, बट reliance industry के लिए कोई बड़ी बात नहीं। तो वापस आप लोग देख सकते हैं jio प्लेटफॉर्म में लगभग चार हज़ार पाँच सौ पचास करोड़ के आसपास यहाँ पे वापस निवेश होते हुए देखने को मिल रहा है। एंड ये reliance industry का सिक्स्थ चेक यहाँ पे आ चुका है।
एंड ये निवेश कौन कर रहे हैं, तो कोई नया इन्वेस्टर नहीं है, सिल्वर लेक। यस दोस्तों, सिल्वर लेक यही वापस यहाँ पे reliance industry में क्या कर रहे हैं, एडिशनली यहाँ पे जो ऑलरेडी उन्होंने निवेश किया था वो अभी यहाँ पे निवेश और भी बढ़ा दिया है। एंड कोई छोटा मोटा निवेश नहीं है दोस्तों, आप देख सकते हैं लगभग साढ़े चार हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का अमाउंट उन्होंने यहाँ पे निवेश किया। एंड वो इन्वेस्टमेंट का है reliance industry में नहीं है, reliance industry के जो jio प्लेटफॉर्म है वहाँ पे उन्होंने निवेश किया हुआ है। सो ये ऑलरेडी मैंने आप लोगों को एक वीडियो में बता दिया था, आप सभी लोगों को याद होगा या नहीं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये मेरा बहुत पुराना वीडियो एक महीने पहले जहाँ पे 55,000 लोगों ने वीडियो दिखाया था एंड मैंने क्लियर कट लिखा था कि रिलायंस खेल गया बहुत बड़ा गेम। एंड नीचे आप लोगों को थोड़ा सा देखने को मिलेगा कि शातिर दिमाग वाला मैनेजमेंट। ये वीडियो अगर आप जिन लोगों ने देख लिया उन लोगों ने ज़रूर रिलायंस में ज़बरदस्त कमाया होगा। एंड अभी तक नहीं देखा तो इस वीडियो की लिंक भी मैं आप लोगों को ऊपर आई बटन पे दे रहा हूँ, जाके एक बार देख लेना। मैं आप लोगों को क्या बताने की कोशिश कर रहा था, एक बार इसको ज़रूर सुन लेना, तो ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी कि ऐसी सारी चीज़ें क्यों हो रही है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है जो कि एक सबसे हटके वीडियो आप लोग ज़रूर कह सकते हो। उसी के साथ साथ आप सभी लोगों को पता होगा मैंने और एक वीडियो बना दिया था कि reliance industry में बहुत कुछ बड़ा होने वाला है। एंड अभी आप लोग देख सकते हैं कि कैसी बड़ी बड़ी डील्स हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रही है। इनफैक्ट मैं आप लोगों को ये भी कहना चाहता हूँ, ये डील अभी तक जैसे मैंने कहा कि सिक्स्थ चेक छः यहाँ पे प्रॉपर इन्वेस्टर ऑलरेडी पैसा ऑफिशियली अनाउंस कर चुके हैं और भी लाइन में लगे हुए हैं। सो मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि अप्रॉक्सीमेटली 10 इन्वेस्टर मतलब और 4 इन्वेस्टर हम लोग को आते हुए देखने को मिल सकते हैं। एंड इस news को अगर हम लोग बात करिए, जो प्रेडिक्शन है उसको कंफर्म करने के लिए अगर हम लोग बात करें तो और एक reliance industry ने एक ज़बरदस्त यहाँ पे बात बताई है जो कि मैं आपके सामने यहाँ पे पेश करना चाहूँगा। सो दोस्तों, लेट नाइट reliance industry ने और एक यहाँ पे पीडीएफ अपलोड कर दिया था जहाँ पे उन्होंने कहा था कि नमूरा ने एक मीटिंग यहाँ पे कंडक्ट की है जहाँ पे reliance industry थी एंड जो कि अलग-अलग इन्वेस्टर है, पोटेंशियल इन्वेस्टर जो कि reliance industry में, मतलब आप समझ सकते हो इंडस्ट्री तो बोला है बट jio प्लेटफॉर्म में जो लोग यहाँ पे निवेश करने की इच्छा जताते उनकी यहाँ पे एक लिस्ट यहाँ पे दे दी है। मतलब हम लोग समझ सकते हैं कि और भी बहुत सारे इन्वेस्टर यहाँ पे reliance industry में jio प्लेटफॉर्म में निवेश करने की रुचि दिखाते हैं। एंड जैसे मैंने कहा कि सिक्स्थ अभी तक कंफर्म हो चुके हैं और भी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। सो ये बहुत ही important news है जो कि मैंने आप तक यहाँ पे पहुंचा दी। एंड जैसे मैंने कहा ये तो दो फ्रेश news थी, अभी हम लोग जाएंगे दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर जिसके बाद हम लोग जरूर कह सकते हैं कि और भी reliance industry के share में हम लोगों को क्यों आगे जाके लॉन्ग रेंज में एक अच्छा खासा जंप देखने को मिल सकता है। सो दोस्तों, आप देख सकते हैं हम लोग नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे आ चुके हैं। हम लोग इसके ऊपर चार्ट के ऊपर वापस ज़रूर लौट के आएंगे, बट उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें देख लेंगे। जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा है कि सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे अगर है reliance industry की थर्ड, तो यस दोस्तों, reliance industry ने वापस यहाँ पे फर्स्ट पोजीशन तो उन्होंने कायम की थी, बट यस 10 लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन वापस reliance industry ने यहाँ पे रीगेन कर दिया है। बीच में आप लोगों को बताना चाहता हूँ reliance industry का मार्केट कैप 7 लाख करोड़ उसके भी नीचे हम लोगों को बीच में जाते हुए देखने को मिला था। इतना प्रेशर बाजार में हम लोगों को देखने को मिला था। बट तभी मैंने कहा था कि share में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये तो प्रॉब्लम पूरी ओवरऑल बाजार की ही बनी हुई है, जहाँ पे सारे Stock प्रेशर में देखने को मिल रहे हैं। एंड ओवरऑल आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, मैंने ये भी कहा था कि थोड़ा सा टाइम लगेगा आप लोगों को, शायद से चार महीना भी लग सकता है, पाँच महीना भी लग सकता है, बट कमबैक जरूर करेगा। इनफैक्ट यहाँ पे हम लोग को दो महीने के अंदर अंदर ही reliance industry कमबैक करते हुए देखने को मिल रही है। सो बहुत ही गजब का यहाँ पे परफॉर्मेंस है, जो कि हम लोग कह सकते हैं दस लाख करोड़ का मार्केट कैप वापस reliance industry ने हासिल कर लिया है। उसी के साथ साथ अगर आप लोग और एक इंपॉर्टेंट बात करें तो यस, यहाँ पे डेट फ्री से रिलेटेड आप सभी लोगों को पता है जो कि बात थी, वापस रिपीट करना चाहूँगा, ये ऑलरेडी ये पुरानी न्यूज़ है कि आप सभी लोगों को पता है कि उन्होंने कहा था कि थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 तक reliance industry को मैं डेट फ्री करूंगा, बट ये भी आप सभी लोगों को पता है कि उन्होंने अपने ही प्लान में चेंज कर दिया कि उन्होंने मार्च को यहाँ पे कट करके जो प्लान है तीन महीने पहले का यहाँ पे टारगेट रख दिया। मतलब अभी reliance industry जो कि बात की जा रही है जीरो डेप्ट से रिलेटेड, नेट डेप्ट जीरो रहेगा, वो दिसंबर तक ये प्लान हो चुका है। एंड इसका वापस जिक्र यहाँ पे reliance industry ने कर दिया है कि यस, हम लोग दिसंबर तक इसको डेप्ट फ्री जरूर करेंगे, कोशिश तो करेंगे एटलीस्ट। एंड हम लोग देख सकते हैं कि कोई छोटा मोटा लोन नहीं है, one point six one lakh crore का लोन हम लोग को reliance industry के ऊपर देखने को मिल रहा है, जो कि कंपनी वाइप आउट करने की कोशिश ज़रूर कर रही है। सो डेफिनेटली वापस मैनेजमेंट ने इसका बात का दोहराना, रिपीटेशन करना कि यस दिसंबर तक, मतलब दिसंबर एग्जैक्टली नहीं बोला, उन्होंने यही कहा था कि हम लोग इस साल में ही, मतलब 2020 में ही यहाँ पे डेट फ्री हो जाएंगे। मतलब आप पकड़ सकते हो कि दिसंबर 2020 ये आखिरी दिन रहेगा थर्टी फर्स्ट, सो तब तक हम लोगों को यहाँ पे reliance industry डेट फ्री होते हुए देखने को मिल सकती है। एक बार ये डेट फ्री हो जाएगी तो उसके बाद ये share में हम लोग को और भी ज़बरदस्त रैली देखने को मिल सकती है। एंड उसी के साथ साथ और एक अगर important news है जो कि हम लोग फिफ्थ news भी अगर पकड़ ले तो यस, आईपीओ से रिलेटेड आप सभी लोगों को बताइए, जो कि ओवरसीज आईपीओ हो सकता है। Reliance jio का जो आईपीओ लाने की कोशिश की जा रही है नैस्डैक में हम लोगों को आते हुए देखने को मिल सकता है। हालांकि ये हो गया ये नहीं, इससे रिलेटेड प्रोसेस तो चालू है, बट फाइनल news जब कंफर्म हो जाएगी तब मैं आपके सामने ये सारी बातें डिस्कस कर पाऊंगा। सो आज के दिन भी आप लोग देख सकते हैं reliance industry से रिलेटेड जितने भी important news थे यहाँ पे मैंने बता दिए। सबसे पहले जैसे मैंने बात की कि लगभग वापस साढ़े चार हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट सिल्वर लेक ने वापस इसमें एडिशनली कर दिया। सेकंड, नमूरा ने भी मीटिंग कंडक्ट की थी जहां पे पोटेंशियल इन्वेस्टर वापस jio प्लेटफॉर्म में निवेश करने की लिस्ट reliance industry को प्रोवाइड कर दी। डेट फ्री से रिलेटेड अगर बात करें तो यस, दिसंबर में ये डेट फ्री होने जा रहा है। फोर्थ अगर बात करें तो दस लाख करोड़ का मार्केट कैप वापस reliance industry ने हासिल कर लिया है, लगभग दो से ढाई लाख करोड़ वापस रीगेन करके टॉप पोजीशन पे आ चुके हैं। फिफ्थ अगर बात करें तो वो भी कहना चाहूँगा कि कंपनी 52 वीक हाई के साथ साथ ऑल टाइम हाई पे भी यहाँ पे आ चुकी है। एंड जो और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि आईपीओ से रिलेटेड ये भी सारी चीज़ें यहाँ पे ओवरसीज आईपीओ से रिलेटेड देखने को मिल रही है। सो इतनी सारी पॉजिटिव बातें हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि लॉन्ग रेंज में हम लोग को अच्छा खासा फायदा ज़रूर हो सकता है। सो अगर ओवरऑल अगर आप लोग चार्ट पैटर्न देखोगे Reliance का पाँच दिन का, एक महीने का, छः महीने का, तो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा कि गिरावट तो ज़रूर थी, यहाँ तक गिर चुका था Stock, हज़ार के भी नीचे आया था, तभी मैंने कहा था कि reliance industry हो, उसी के साथ साथ एच डी एफ सी बैंक हो, ये मुझे स्टेटमेंट याद है कि कभी भी अगर ये तीन डिजिट में देखने को मिलते हैं तो एटलीस्ट आप लोग ट्रांचेस में निवेश करना। ऑब्वियसली कोई लमसम अमाउंट नहीं डालना, मैंने खुद भी लमसम अमाउंट नहीं डाला, बट मैं अभी भी आप लोगों को कहना चाहता हूँ कि ये जो पेंडेमिक था उसमें भी मैंने अच्छे खासे मतलब रिलायंस के कम से कम मैंने 212 शेयर्स तो यहाँ पे अच्छे खासे यहाँ पे खरीद लिए। मैं सिर्फ पेंडेमिक की बात कर रहा हूँ, मैं पहले की बात नहीं कर रहा हूँ। सो अच्छे खासे यहाँ पे बाई किए हुए, जिसका एवरेज प्राइस भी बहुत ही शानदार हज़ार के आसपास आ रहा है, तो अच्छा खासा मुनाफा अभी भी मिल रहा है। तो बहुत सारे लोगों का यही सवाल था, सर अगर आप लोग ने जो share अभी खरीदे होंगे क्या आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करोगे? यस, मैं एक लॉन्ग टर्म निवेशक हूँ। देखिए, जो मैंने आपको इससे पहले भी कहा है कि प्रॉफिट बुकिंग करना है या नहीं, ये हर एक के अपने पॉइंट ऑफ व्यू के ऊपर डिपेंड करता है। ऊपर आई बटन पे क्लिक करके वाला वीडियो आप लोगों ने देखा भी होगा, नहीं देखा तो ज़रूर देख लेना कि प्रॉफिट बुकिंग हर एक का सपना क्या है, आपका टारगेट क्या है, वहाँ तक अगर आप पहुँच गए तो बुक कर सकते हो, इसमें कोई शर्म की बात नहीं। बट अगर नहीं पहुँचे हो, अगर आप कहते हो कि मुझे चाहिए Stock Market से दस लाख रुपए एंड अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है एंड आज आप बुक करोगे एक लाख रुपए हो रहा है, तो ये कहीं की अकलमंदी है नहीं। दस लाख तो पहुंचने के लिए आपको और भी वेट करना पड़ेगा। तो इसीलिए मैं सोचता हूँ कि ये कंपनी और भी आगे जा सकती है। बहुत सारे निवेशक अभी आ रहे हैं। उसी के साथ साथ अगर हम लोग देखते हैं तो कर्जे की भी बात डेट फ्री होने जा रही है। सो ऑब्वियसली यहाँ पे मैं बट ये और एक इंपॉर्टेंट बात कहना चाहूँगा स्टार मार्केट कि ऐसी बात नहीं है कि मैं ब्लाइंडली इसको फॉलो कर रहा हूँ। कल अगर यहाँ पे कुछ उन्नीस बीस हो जाता है, Stock अगर नीचे भी आ जाता है तो डेफिनेटली मैं इसमें से एग्जिट भी कर जाऊँगा। बट कंपनी अच्छी है लॉन्ग रेंज के लिए, इसीलिए मैं यहाँ पे रुका हुआ हूँ। सो ओवरऑल मेरा कहना यही है कि आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि जब ये share गिर रहा था तभी मैंने आप लोगों को कहा था कि राइट इशू यहाँ पे आने वाला है एंड उसका फ़ायदा यहाँ पे आप लोगों ने ज़रूर उठाना है। सो शॉर्ट टर्म के लिए जिन लोगों ने भी इसमें निवेश किया था वो चाहे तो निकल सकते हैं, मैं वापस कह रहा हूँ ये आपके ऊपर डिसीजन रहेगा। बट इतना मैंने कहा था कि यस राइट इशू आएगा तो कंपनी का प्राइस वन टू फाइव सेवन के तो ऊपर ज़रूर रहना चाहिए, वरना इसका कोई अर्थ ही नहीं है। सो आप लोग देख सकते हैं अच्छा खासा आपको मुनाफा हो रहा है, तो ये मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ। आप चाहो तो प्रॉफिट बुक कर सकते हो, पार्शली बुक कर सकते हो, या फिर इसको लॉन्ग रेंज के लिए होल्ड भी रख सकते हो। जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे टेम्पररी सोर्स के लिए जब पैंडमिक आया था तो दो सौ बारह तक के आसपास के share मेरे पास हो चुके हैं। जो पुराने share है आप सभी लोगों को पता है दो हज़ार चौदह इलेक्शन के पहले मैंने बहुत ही अच्छे खासे share ऑलरेडी खरीद के रखे थे, आप सभी लोगों को पता है। उसके बाद तो रिलायंस ज़बरदस्त भाग गया, वो बात अलग है, वो बोनस के बाद तो और भी डबल हो चुके हैं। सो बताने का मकसद यही है कि कोई भी कंपनी सिलेक्ट करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों ने ज़रूर चेक करनी थी, जो कि मैंने दूसरे चैनल में जो वीडियो बताया उसमें आप लोगों को बताइए। एंड और एक इंपॉर्टेंट बात आप लोगों को बताना चाहूँगा कि बीच में मतलब लगभग छः महीना हो गया, मतलब पुरानी बात है, तभी मैंने कहा था कि reliance industry अच्छा खासा जा सकते हैं। उसका भी और एक रीज़न था कि प्रमोटर, यस दोस्तों, प्रमोटर मुकेश अंबानी, उन्होंने खुद ही अपने कंपनी में लगभग बीस हज़ार करोड़ तक का हिस्सेदारी खरीदी थी। सो ऑब्वियसली प्रमोटर जब अपनी हिस्सेदारी बढ़ाती है तो ये एक अच्छा साइन ज़रूर साबित होता है। सो ये बहुत ही पुरानी न्यूज़ है। उसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं तब share लगभग ग्यारह सौ बारह सौ के आसपास था, आज हम लोग को ये पेंडेमिक के दरमियान भी सोलह सौ देखने को मिल रहा है। सो ऐसी कुछ चीज़ें जो कि आप लोगों ने हमेशा चेक करनी होती है। एंड अगर हम लोग एन एस ई के ऑफिशियल वेबसाइट पे आके देखें सो आप लोग देख सकते हैं फिफ्टी टू वीक हाई कल के ही दिन की डेट आप लोगों को देखने को मिल जाएगी फिफ्थ जून। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे देखें फिफ्थ जून पे लगभग बाईस परसेंट के आसपास डिलीवरीज उठाते हुए देखने को मिल रही है। रिजल्ट भी मैंने आप लोगों को क्लियर कट बोल के बताया था कि वहाँ पे एक्सेप्शनल आइटम यहाँ पे देखने को मिल रहा है, वो भी हम लोगों ने यहाँ पे अच्छा खासा डिटेल में कवर कर लिया था। वरना आप सभी लोगों को पता है, बहुत सारे लोगों ने आप लोगों को कहा था कि रिजल्ट इसके बिल्कुल भी अच्छे नहीं, खराब है, आप लोग इसको बेच दो, एग्जिट कर दो। तो अभी वो बहुत सारे लोग शांत यहाँ पे हो चुके हैं। सो दोस्तों, वीडियो को क्लोज करने से पहले यही कहना चाहूँगा, कुछ अपडेट थे जो कि मैंने आपके सामने यहाँ पे बता दिया, उसी के साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा पुरानी बातें थी उसका भी रिपीटेशन था, वो भी मैंने आप लोगों को यहाँ पे याद दिला दिया। सो आप लोग कंप्लीटली यहाँ पे वापस अपडेट हो चुके हो। सो I hope आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना एंड इस चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट किया तो सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन रहेगा उसके ऊपर भी हिट कर देना, तो जो भी मेरा नया लेटेस्ट वीडियो रहेगा वो आप तक पहुँच जाएगा। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting in our next video, तब तक के लिए बाय बाय।